जय हिंद दोस्तों। जनरली आप लोग जब SSB के लिए जाते हैं तो आप देखते हैं कि पीपीडीटी और TAT के इंस्ट्रक्शंस में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। तो बच्चे कई बार कहते हैं सर पीपीडीटी आपने इतनी सारी करा दी, आप TAT भी करा दीजिए, या फिर क्या पिक्चर में कोई डिफरेंस हो सकता है। तो दोस्तों जनरली ऐसा होता है कि पीपीडीटी के पिक्चर में कैरेक्टर्स जरूर होते हैं एंड समटाइम्स मल्टीपल कैरेक्टर्स उसके अंदर होते हैं, कभी-कभी सिंगल कैरेक्टर भी हो सकता है। पीपीडीटी के पिक्चर को देखने के बाद जब आप स्टोरी लिखते हो तो उसमें आपको नंबर ऑफ कैरेक्टर्स, उनका एज, उनका सेक्स, उनका मूड और एक्शन क्या चल रहा है वो सब लिखना होता है। परंतु जब हम TAT के लिए बात करते हैं तो TAT के लिए जब हम, आ, स्टोरी लिखने जाएंगे दोस्तों तो हो सकता है TAT के पिक्चर में कोई कैरेक्टर ही ना हो। और दोस्तों समटाइम्स अगर TAT के पिक्चर में कैरेक्टर नहीं होता है तो आप तो एकदम और खुले हो गए, आप अपने मनपसंद के हिसाब से कोई भी अच्छा पॉजिटिव स्टोरी लिख सकते हैं। तो आइए आज के वीडियो में आपको बताता हूं कि किस तरह का पिक्चर TAT के लिए आ सकता है और thematic apperception test की जब आप बात करेंगे तो इसमें किस तरह से इस टेस्ट को हैंडल करेंगे। तो दोस्तों इस TAT की स्टोरी लिखने का सीधा सा फंडा है। शुरुआत की टू लाइंस में आप इंट्रोडक्शन दे दीजिए, शुरुआत की टू लाइंस में आप क्या दे दीजिए बच्चों, इंट्रोडक्शन दे दीजिए। बीच की जो आपकी सिक्स टू सेवन लाइन्स है उसमें मेन एक्शन वाला पार्ट लिख दीजिए और लास्ट की वन से टू लाइन के अंदर आप कंक्लूजन कर दीजिए, बस हो गया। अगर आपने जो है इस तरह से इलेवन टू ट्वेल्व लाइंस अगर लिख दी स्टोरीज के अंदर, एक सिस्टमेटिक स्टार्टिंग करने के बाद में व्यवहारिक रिलेटेबल कंक्लूजन अगर निकाल दिया, डेफिनेटली आपका psychology test बहुत अच्छा जाएगा। और दोस्तों psychology test का 65% वेटेज TAT का ही होता है, इसलिए आप स्टोरी राइटिंग की प्रैक्टिस कीजिए। और अगर आपको प्रैक्टिस करने में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो you can contact us, या फिर मैं आपको बताता हूं हमारे पास में एक्सपीरियंस एसेसर्स का पूरा पूल है। इस ग्रुप से एसेसर्स आपको गाइड करेंगे जो आपके रिकमेंडेशन में बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो अब डिस्कस करते हैं आज के पिक्चर को। दोस्तों ये पिक्चर हम देख रहे हैं तो यहां पर देख रहे हैं कि सिर्फ कुछ ब्रोकन प्लेट्स है, ब्रोकन कप्स है, ब्रोकन बाउल्स है। तो ये टूटा फूटा सामान है, परंतु ये कचरे के ढेर में पड़ा हुआ नहीं है। वी आर सीइंग कि ब्रोकन मटेरियल तो है बट ये किसी टेबल लाइक स्ट्रक्चर पर रखा हुआ है और इस तरह से रखा है कि किसी व्यक्ति ने इसको एकदम संभाल के सिस्टमेटिक वे में कौन सा पीस कहां अटैच हो सकता है वहां रखा हुआ है। तो पहली बात तो ये देखना पड़ेगा कि ये प्लेट्स जो ब्रेक हुई है, प्लेट जो टूटी है, टूटी क्यों है, और अगर ये टूट गई है तो उसके बाद इसका करने वाले ने किया क्या, क्या इनको कचरे के ढेर में फेंक दिया सफाई करके, या फिर इनका कुछ और यूज किया। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के TAT के स्टोरी को। तो TAT के स्टोरी में आप देखिए बच्चों, it was Vikas younger brother's birthday, Vikas के छोटे भाई का बर्थडे था, ठीक है। Vikas with his mom planned a party for younger brother's friends, और विकास जो है अपनी मदर के साथ एक पार्टी प्लान करता है अपने यंगर ब्रदर के फ्रेंड्स के लिए कि मम्मी एक काम करते हैं, छोटू के फ्रेंड्स को बुलाते हैं और उनको बढ़िया सा अपन खाना पीना खिलाते हैं, उनको पार्टी देते हैं, ठीक है।
They invited his friends, है ना, his friends gathered at his place. उसके दोस्तों को बर्थडे के दिन बुलाते हैं, उनके लिए खाना वाना पकाते हैं, कुछ बाहर से ही बुलवाते हैं और वो सब उसके घर पे इकट्ठा हो जाते हैं बर्थडे वाले दिन, ठीक है। The party came to an end and he saw his friends off. Party खत्म हो जाती है, दोस्त के भाई के फ्रेंड्स को वो भेज देते, भाई चलो बढ़िया, अच्छा रहा, शानदार। As he came back to the drawing dining room, he saw that things required to be placed properly. ध्यान से देखिएगा, बोल सर आपने बर्थडे ठीक से ऑर्गेनाइज क्यों नहीं कराया, बर्थडे के वाले, बर्थडे वाले एक्शंस को आपने बहुत ज्यादा शामिल क्यों नहीं किया। दोस्तों हमें वहां आना है, कहां वो टूटी हुई प्लेट को संभालना है। अगर हम यहाँ बहुत ज्यादा एक्शन लिखते बर्थडे कैसे मना, तो थीम थोड़ी भटक जाती है। हमको क्या करना है, वो ब्रोकन प्लेट्स का सही इस्तेमाल करना, ठीक है। And mom will not be able to sort it out alone. उसने देखा कि भाई घर में बहुत सारी चीजें अस्त व्यस्त हो गई और मम्मा अकेले इन सारी चीजों को सिस्टमेटिकली हैंडल नहीं कर पाएगी। तो उसने क्या किया, he placed all the scattered chairs and side table at the respective places and returned some borrowed from the neighbours. अब जनरली ये होता है जब घर पे आप बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हो, थोड़े ज्यादा लोगों का खाना पीना बनना है, तो कुछ मटेरियल, कुछ यूटेंसिल्स आपको पड़ोसी से लेना पड़ते हैं, तो जो लिया था सब वापस लौटा दिया, घर में जो अस्त व्यस्त पड़ा उसको सही से ठीक कर दिया। He found that one or two cups and plates have been broken. उसने कुछ कप से कुछ प्लेट्स जो टूट गई है। He firstly placed all cups and placed, है ना, placed in the kitchen, washed and cleaned all of them along with his mother and cleaned the whole area to bring it to a normal place. उसने देखा भाई टूट गया, ऐसा टूट गया था, उसको पहले साफ सफाई कर लेते हैं, अच्छे से वॉश कर लेते हैं। He made use of Fevikwik to repair the broken cups. वो जो कप्स और प्लेट्स ब्रेक हो गए थे, फेविक्विक के इस्तेमाल से उनको जोड़ देता है। एंड है ना, ब्रोकन कप्स एंड प्लेट्स को फेविक्विक की मदद से जोड़ देता है। And decided to use them now for decoration. और अब उनको इस तरह से घर में प्लेस कर देता है जिससे घर का डेकोरेशन देखने लगता है। किससे घर को डेकोरेट किया, किससे, ब्रोकन आइटम से, क्योंकि भाई we know very well cup को फेविक्विक से जोड़ेंगे चाहे तो पी नहीं पाएंगे, ठीक है, तो डेकोरेशन के लिए इस्तेमाल किया। The normal routine followed next day. और अगले दिन सारा रूटीन जो था वो कैसा हो गया, नॉर्मल। तो आप देखिए भाई, आपने ब्रोकन कप्स और ब्रोकन प्लेट्स का इस्तेमाल करके इतनी वेल मैनेज्ड स्टोरी बना दी कि आपका रिकमेंडेशन पक्का है। तो दोस्तों खूब मेहनत कीजिए, और अगर आपको जरा भी एक परसेंट भी आवश्यकता लग रही किसी के गाइडेंस की तो चूकिए मत, रुकिए मत, छूटिए मत। हो सकता है आप सही तरीके से प्रिपरेशन ना करो, कोई और तो कर रहा है, और अगर आपने प्रिपरेशन करने में देर कर दी तो कोई और रिकमेंडेशन लेकर के चला जाएगा और आप फिर नेक्स्ट अटेम्प्ट के लिए तैयार करते रहना। तो फोर्स डिफेंस एकेडमी पर SSB इंटरव्यू का जो बैच है वो 15 डेज का बैच है। 15 डेज के इस बैच की फीस मात्र बारह हजार पांच सौ रुपये है, जिसमें हॉस्टल और एक्सपीरियंस्ड एसेसर्स का गाइडेंस शामिल है। अगर आपको लगता है कि फोर्स पे आकर SSB की तैयारी करना है तो मैं नंबर आपको लिख देता हूं, है ना, nine one six five five zero seven zero zero six पर आप कांटेक्ट करके, चाहे आपका एंट्री कोई सा भी हो, एनडीए हो, सीडीएस हो, एफकेट हो या फिर कोई भी डायरेक्ट एंट्री, आप राहुल यादव सर से कांटेक्ट कीजिए। आप फोर्स एकेडमी का हिस्सा बन करके देखिए, आपकी पर्सनालिटी में, आपके पर्सपेक्टिव में, आपके कम्युनिकेशन में इतना ग्रूम आएगा, इतना इंप्रूवमेंट आएगा कि वो आपको डायरेक्टली महसूस होने लगेगा। अगले वीडियो में जल्द ही मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, इंकलाब जिंदाबाद, भारत माता की जय।